Hello friends, Welcome back to analyzing stock market तो आज हम बात करने वाले हैं NICA के बारे में और उसका stock analysis करने वाले हैं 26 April 2022 के लिए तो चलिए अब हम जाते हैं सीधा हमारे चार्ट में चार्ट में उपन कर लिया है यह चार्ट में ने अपने जिरोधाकि अकाउंट से उपन किया है वह बिल्कुली फ्रिमें open कर पाऊगे और वहाँ से अपनी ट्रेडींग जिई भास कर पाऊगे तो चलिए हुआ सबसे पहले यहां पर आजके दिन क्या हुआ तो यहां पर आप देख सकते हैं कि आनने का में हमरे देखना मिल रहा है 7.47 पर gotשה, you轉sch need a region तो क्या आने वाले दिनों में ऐसा ही जो यहां पर एक नेगेटिव तो है या फूर को अपसाइब मोमेंट आने वाले वाई उस बारे में हम बात करेंगे साथ यहां पर का कल के लिए क्या सपूर्ड जो और रिसीन जोंडेश बंता है जरूर यहां करके बताएंगे और यहां पराज के लोजिंग समय क्या लगता है स्छॉक मेंहें आने वाले गद्दिन के लिए हमारे ओपिनियन देंगे अब जाते हैं हमारे वन भलक देखने मिल रहा है और यहां पर इसफ़वें रहा है चोग है झिता है वह सबlyra कि किसी भी सटॉक को जो मोमेंट देते हैं हमें जो है उसे जब दो करना चाहिए जब भी हम किसी सटॉक में करें तरतने जब भी भी मेरे ओर ईंडिंट के लिए तोग यहांद ज्कुंस्ड। धाल मिल सकता है बाकि यहां पर मैं आपको बता दो स्टॉक में क्यों डाउंसर देखने मिलने हो लिए यहां पर करेंटली स्टॉक ने आज के दिन जए क्लोजिंग नीचे जो यहां पर स्टॉक के ट्रेंड को यहां पर थोड़ा सा एक नेगेटिव साइड में जो कर देती है जरूर्ट दिनों में क्या हो सकता है हमें जरू कमेंट करके बताना लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को बिदर सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो अभी के अभी जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ ही साथ जो बैल आइकन को भी दबा दे और यहां पर बैल आइकन को दब हैं तो चलिए अब जाते हैं हमारे वनार के चार्ट में मिलने वाला है तो यहाँ पर आरका चार्ट जो हमने यहां पर आल्रेडी आपन्य दिया है तो यहाँ मिस सबसे पहले इंपोर्टन चीजी किसी भी स्टॉप में होती है उसका सब्सक्ति ऊपर आप पर ज़रूर मार्क करके रख देता हूं तो जिस तरह से मैं यहां पर मार्किंग कर रहा हूं आप ज़रूर अपने चार्ट पर जब वह वह तो अगर आपने तक हमारे सब्सक्राइब करें तो यहां पर आपको समझ पाए और यहां पर डिफ्रेंट टाइब ऑफ पैटन्स के बारे में यहां पर आपको एक नॉलेज आज है जो हमें क्लोजिंग को क्लिए बात इहां पर करता है जो एरिया होता है वह होता है इसका मतलब है इस बीच में अगर आपको स्टॉक जो गुमते हुए देखने मिले तो यहां पर आपको बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करना है आपको जब वेट करना है दोनों में से किसी भी एक साइड में स्टॉक जो हमारा क्रॉस हो और फिर कंफ देखनी है किस तरह से आप अपना टार्गेट चलना है साथ ही साथ इंट्राडे में चाहिए हमारा स्टॉक नीचे जाए या फिर उपर जाए आप किस तरह से इंट्राडे में जो प्रॉफिट कर सकते हैं वह भी हमने आपको समझाया तो जब उस वीडियो को पूरा का पू प्रॉफिट के बाद का अगला रेशन आता है 1720 यहां पर मैंने जो दो सपोर्ट और रेशन यहां पर आपको बताएं जरूर जाप उसी को कंसीडर में रखते हो अपना कल के दिन का जो ट्रेट ले अब रही बात यहां पर मेरे ऑपिनिन की स्टॉक में आज के लिए बेसे बाकी मार्किट भी किस चल रहा है वह भी आपको दरूर देखना है क्योंकि यहां पर आप लास्त में मैं तो वाल्यूम अच्छा कह से यहां बढ़ते हो देखने मिला है तो उसको हमें ज्यान में रखना है कहीं कलके दिन जो है यहाँ पर गैव डाउन ओपनिंग होते हुए हमें और बीजाज सेलिंग देखने ना मिले इसलिए बाकी आपको क्या लगता है स्टॉक में कल के दिन क्या हो सकता है हमें जरू कमेंट करके बताना और अगर आपको हमारा एनलाइस पसंद आया है तो कृपिया हमारे वीडियो क को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू क्या है